Hello guys, this is Shiksha Upadhyay. आप सभी का हमारे YouTube channel B.El.Ed course पर हार्दिक स्वागत है। गाइस, आज के सेशन में हम B.El.Ed सेकेंड ईयर का जो ऑप्शनल सब्जेक्ट है हिस्ट्री, तो उसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं कि हिस्ट्री में आपको क्या-क्या पढ़ना है, यानी हिस्ट्री के अंतर्गत क्या-क्या सिलेबस है और उस सिलेबस के अंतर्गत आप लोगों को क्या-क्या पढ़ना है। तो चलिए गाइस देख लेते हैं। हर एक पेपर की तरह इसमें भी चार ही यूनिट है, जैसे हर एक पेपर में चार यूनिट है, वैसे इसमें भी चार ही यूनिट है। फर्स्ट यूनिट में है इतिहास बोध, इतिहास की अवधारणात्मक आधार यानी कि कॉन्सेप्ट, प्रागैतिहासिक काल, ऐतिहासिक स्रोत, पुरातात्विक, साहित्यिक, लिखित, पुरापाषाण काल, मध्य पाषाण काल, नवपाषाण काल, और इसके अंतर्गत है सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक विशेषताएं, social, economic and cultural characteristics. तो ये इकाई वन यानी यूनिट फर्स्ट में है। फिर सेकेंड यूनिट में हम देख लेते हैं क्या क्या है। सेकेंड यूनिट में है सिंधु घाटी की सभ्यता, इंडस वैली सिविलाइजेशन, और फिर उसके बाद है वैदिक काल, फिर उसके बाद है बौद्ध धर्म, जैन धर्म, मौर्य काल, गुप्त काल का इतिहास, मुस्लिम काल। फिर उसके बाद इकाई थर्ड है, इकाई थर्ड में है सल्तनत, सल्तनत काल 1206 से 1707। फिर उसके बाद है गुलाम वंश, खिलजी वंश, तुगलक वंश, सैयद वंश, लोदी वंश, मुगल काल, बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, यानी मुगल काल में बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब, ये इन सभी शासकों के बारे में भी पढ़ना है। फिर उसके बाद लास्ट यूनिट है इकाई फोर या यूनिट फोर, अंग्रेज़ों का आगमन। अंग्रेज़ों का आगमन भारत में कैसे हुआ, कैसे प्लासी का युद्ध वो लोग जीत लिए, फिर उसके बाद धीरे धीरे हमारे देश में उन लोगों का विस्तार, उन लोगों का विस्तार हुआ, तो ये सब भी पढ़ना है। तो प्लासी का युद्ध, बक्सर का युद्ध, अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी, और असहयोग आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन, गोलमेज सम्मेलन, भारत छोड़ो आंदोलन, गोलमेज सम्मेलन, भारत छोड़ो आंदोलन। फिर उसके बाद है क्रिप्स मिशन, कैबिनेट मिशन, भारत की आज़ादी उन्नीस सौ सैंतालीस, यानी भारत की आज़ादी कैसे हुई थी। और यहाँ पर आप लोगों को ये भी पढ़ना रहेगा कि किन स्वतंत्रता सेनानियों की वजह से, कि किन महापुरुषों की वजह से हमारा देश आज़ाद हुआ, तो उन सब के बारे में भी हमें पढ़ना रहेगा। तो गाइज आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि हिस्ट्री के सिलेबस के अंतर्गत क्या-क्या पढ़ना है। तो मुझे लगता है कि आप लोगों को समझ में आ गया हो, होगा। तो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you guys, thanks for watching.